दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को reverse और फॉरवर्ड का कनेक्शन के बारे में बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। दोस्तों मैं आप लोगों को डायग्राम बना के भी समझाऊंगा और इसके साथ आप लोगों को प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा और कंपनी के अंदर में रिवर्स फॉरवर्ड का कनेक्शन किस तरह रहता है वो भी मैं प्रैक्टिकल वीडियो डालकर आप लोगों को समझाऊंगा। तो दोस्तों पहले आपको क्या चीज़ देखना है, पहले आपको देखना है कि रिवर्स फॉरवर्ड का आप जो कनेक्शन बना रहे हैं वो कितना वोल्ट का है। मतलब ये जो आपका पावर का कॉन्टैक्टर दोनों लगा हुआ है ये हमारा कितना वोल्ट का है। ये 110 वोल्ट का भी होता है, 220 का भी होता है और 415 वोल्ट का भी होता है। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। कंट्रोल वायरिंग किस तरह करेंगे, पहले दोस्तों न्यूट्रल का वायरिंग समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा 230 वोल्ट है, एक न्यूट्रल सप्लाई है, तो हमारा किस में आ रहा है, एमसीबी में आ रहा है। तो कंट्रोल वायरिंग के ऊपर जिस हिसाब से आपका लोड रहेगा उस हिसाब से आपको एमसीबी लगाना पड़ेगा। दो एम्पियर, चार एम्पियर, दस एम्पियर, छः एम्पियर, जिस हिसाब से आपका ज़रूरत है उस हिसाब से लगाना है। इसके बाद हमारा न्यूट्रल सप्लाई आ जाता है ए टू में। जितना सारा हमारा ए टू पॉइंट है इसमें न्यूट्रल का कनेक्शन कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आ जाता है हमारा फेज का कनेक्शन। फेज का कनेक्शन हमारा एमसीबी में आया। एमसीबी में आने के बाद आपका सीधा आ जाता है ऑयलर में। दोस्तों अभी इसमें डायग्राम में तो मैं आप लोगों को समझा रहा हूं और जिस तरह आपका डायग्राम बना हुआ है सेम टू सेम मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल भी करके दिखाऊंगा। फेज सप्लाई हमारा ऑयलर में आया। ऑयलर में आने के बाद आपका ऑफ पुश बटन में आया। ऑफ पीबी मतलब होता है आपका ऑफ पुश बटन, ठीक है। और ये जो सिंबल है ये दबाने वाला सिंबल होता है। और जो आपका एनसी पॉइंट रहता है इसमें आपका एक नंबर और दो नंबर लिखा हुआ रहता है, इसी को आपको देखकर आराम से पहचानना है। और जो हमारा कॉयल रहता है कॉन्टेक्टर का, ए वन ए टू एकदम लिखा हुआ रहता है। तो एनसी से हमारा एक सप्लाई आया। आने के बाद पहले फॉरवर्ड का एनओ में आया। फॉरवर्ड का जो तीन नंबर पॉइंट है, तीन नंबर पॉइंट में कनेक्शन हुआ। कनेक्शन होने के बाद आपका यहाँ से एक वायर आउट हो गया। आउट होने के बाद जो हमारा reverse वाला पुश बटन है इसका जो एनओ पॉइंट है इसका तीन नंबर में कनेक्ट हुआ। इसके बाद दोस्तों कनेक्शन किस तरह आपको बहुत क्लीन समझ में आएगा, सेम टू सेम देखिएगा। reverse forward starter पे भी इसी टाइप का आपका कनेक्शन रहेगा और इसके साथ आपका ईओटी ओवरहेड क्रेन पे भी इसी टाइप का कनेक्शन दिया हुआ रहता है। यहाँ पे आपका पुश बटन लगा हुआ है और ईओटी ओवरहेड क्रेन में आपका मास्टर कंट्रोलर लगा हुआ है। तो जब हम ये फॉरवर्ड वाला पुश बटन दबाएंगे यहाँ से, तो यहाँ से हमारा फेज सप्लाई आएगा। आने के बाद सीधा आ जाएगा हमारा कहाँ पे, ये जो reverse वाला पावर कॉन्टेक्टर है इसका एनसी में। एनसी का दो नंबर या एक नंबर किसी पे भी आप कनेक्शन दे सकते हैं, उसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से जो जब तक आपका एनसी बना रहेगा तभी तक आपका फॉरवर्ड वाला कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा। और जब आपका फॉरवर्ड वाला कॉन्टेक्टर ऑन रहेगा, ठीक है, तब आपका किसी भी हाल में reverse वाला ऑन नहीं होगा। इसी के लिए दोस्तों ये एनसी से आपका एक इंटरलॉक दिया हुआ रहता है।
इसके बाद जब हम reverse वाला दबाएंगे तो यहाँ से हमारा फेज सप्लाई आएगा, किस में आएगा, सीधा आपका एनसी पॉइंट में आएगा। ये जो फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है इसका एनसी में आएगा। आने के बाद यहाँ से आउट हो के आपका reverse वाला का जो ए वन कॉयल का पॉइंट है इसमें आ जाएगा। इसी टाइप से दोस्तों आपका कनेक्शन दिया हुआ रहता है। और कुछ भी अगर डाउट रहेगा तो हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, अंदर में कुछ भी डाउट बिल्कुल भी मत रखिएगा। इस कनेक्शन को दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं, इंचिंग कनेक्शन। रिवर्स फॉरवर्ड का देखिएगा, चाहे इंडक्शन फर्नेस रहे, पावर प्लांट रहे या रोलिंग मिल रहे, हर जगह आपको इंचिंग कनेक्शन भी मिल जाएगा और होल्डिंग कनेक्शन भी मिल जाएगा। तो अभी दोस्तों मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा और उसके साथ कंपनी के अंदर में किस टाइप का प्रैक्टिकल में काम करना पड़ता है वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। दोस्तों रिवर्स फॉरवर्ड के लिए कौन कौन सा सामान लगेगा ये पहले आपको जानना ज़रूरी है। क्या आप 110 वोल्ट का रिवर्स फॉरवर्ड बना रहे हैं, 220 का बना रहे हैं या 415 वोल्ट का बना रहे हैं। मैं आज आप लोगों को 220 वोल्ट का reverse forward starter बना के दिखा रहा हूं, ठीक है। इसके लिए हमारा क्या-क्या चाहिए, एक थर्मल ओवरलोड रिले चाहिए, 3 pole thermal overload relay, 3 pole contactor, three T F thirty two का दो गो, और ये हमारा कॉयल वोल्टेज कितना है 230 वोल्ट। और कंट्रोल कनेक्शन के लिए एक आपका एमसीबी, आप 10 एम्पियर का भी लगा सकते हैं, 6 एम्पियर का भी लगा सकते हैं और 4 एम्पियर का भी लगा सकते हैं। और ये स्टार्टर को चेक करने के लिए हमारा एक चेकिंग लीड और एक ऑफ पुश बटन जिसका पीछे में आपका एनसी एलिमेंट लगा हुआ है, और दो गो ऑन पुश बटन, एक reverse के लिए एक फॉरवर्ड के लिए, इसके पीछे आपका एनओ एलिमेंट लगा हुआ है। दोनों में आपका सेम टू सेम है। और दोस्तों जो मेन खास बात है, जब भी आप एनओ का कनेक्शन कीजिएगा, चाहे आपका कॉन्टेक्टर का एनओ एलिमेंट हो, तो इसका नंबर मिला लीजिएगा। एनओ का नंबर हमेशा 3 और 4 होता है और एनसी का नंबर आपका 1 और 2 होता है। यही सब देख के हम लोग पहचान जाते हैं। अगर फिर भी कुछ डाउट रहेगा तो आपको मल्टीमीटर में कंटिन्यूटी में सेटिंग करके आपको चेक कर लेना है। एनसी मतलब अभी नॉर्मल पोजीशन में ये एनसी रहेगा, मतलब इस मल्टीमीटर का एक लीड इसमें और एक लीड इसमें लगाइएगा तो आपका कंटिन्यूटी बताएगा, लेकिन एनओ वाला में आपका कंटिन्यूटी नहीं बताएगा। चाहे ये कॉन्टैक्टर का एनओ और एनसी का एलिमेंट में चेक कीजिए, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी में सेटिंग करके चाहे आप कॉन्टैक्टर का ये जो एनसी पॉइंट है एनसी पॉइंट में चेक कीजिएगा तो आपका देखिएगा कंटिन्यूटी बताएगा, और एनओ में चेक कीजिएगा आपका कंटिन्यूटी नहीं बताएगा। जैसे ये हमारा एनसी पॉइंट है, इस पे भी 1 नंबर 2 नंबर लिखा हुआ है, इसी को देख के हम लोग पहचान जाते हैं कि ये हमारा एनसी पॉइंट है और ये हमारा एनओ पॉइंट है।
तो एनओ में आपका तीन और चार नंबर लिखा हुआ है, तो इसी को देख कर हम लोग पहचान जाते हैं कि कौन सा एनओ है कौन सा एनसी है। सेम टू सेम इस पे भी आपका लिखा हुआ है। यही सब देख कर आपको इंडस्ट्रियल का स्टेप बाय स्टेप एक्सपीरियंस बनाना है। जिस तरह दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ भी डाउट नहीं रखूंगा। और ये रिले में ए टू में एक वायर आपका लगा हुआ रहता है। इससे पहले भी एक वीडियो बनाया हूँ, उसमें आप लोगों को समझाया हो, जिसमें डॉल कनेक्शन बनाया था। और रिले का रेंज वगैरह तो आप लोगों को मालूम है, ट्रिप और रीसेट। अभी दोस्तों पहले आपको क्या करना है, पहले सबसे पहले कोई भी कंट्रोल वायरिंग कीजिएगा तो आप एक चीज़ याद रखिएगा कि हमको जब भी कनेक्शन करना है तो कलर कोड से ही वायर लगाना है। नया नया काम कीजिएगा तो जब आप पूरा एक्सपीरियंस हो जाएगा उसके बाद आप कोई भी वायर से कनेक्शन कीजिएगा तो कुछ भी डाउट नहीं रहता है। तो जो फेज का वायरिंग करेंगे ये हम रेड कलर का वायर लेंगे और जो न्यूट्रल का वायरिंग करेंगे ये ब्लैक कलर का वायर लेंगे। अभी दोस्तों जिससे हम चेकिंग करेंगे इसके लिए जो हम ये लीड लिए हैं पहले इसी का कनेक्शन करेंगे, ठीक है। और हमेशा याद रखिएगा जो वायरिंग कीजिएगा तो ये रेड वाला और ब्लैक वाला वायर हमेशा स्टेप बाय स्टेप लगाइएगा। अभी दोस्तों इस वायर को एमसीबी में कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों इनपुट सप्लाई एमसीबी में कनेक्ट कर दिए हैं। ये जो रेड वाला वायर है ये हमारा फेज का है और जो ब्लैक वाला वायर है ये हमारा न्यूट्रल है। अभी आपको क्या करना है, पहले न्यूट्रल का वायरिंग करना है, उसके बाद आपको फेज का वायरिंग करना है। और न्यूट्रल वायर के लिए हम क्या करेंगे, एक एमसीबी से एक वायर आउट करना है, एकदम कलर के साथ कलर मैच कर करके करना है, तब कभी भी गलती नहीं होगा। तो यहाँ से एक वायर लेकर आएंगे और रिले का जो ए टू पॉइंट है इसमें देंगे और रिले से जो हमारा एक और वायर है इसको ए टू में लगा देंगे और यहाँ से एक वायर ला के ए टू में लगा देंगे। जितना सारा ए टू है ए टू में आपका हमेशा न्यूट्रल कनेक्शन करना पड़ता है और कभी भी वायरिंग आपका गलती नहीं होता है। न्यूट्रल का वायर हम एमसीबी के साथ कनेक्ट कर दिए हैं और ये जो थर्मल ओवरलोड रिले है ये ए टू के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और दोस्तों मैं शुरू में आप लोगों को बता दे रहा हूँ, जितना भी कंट्रोल वायरिंग कीजिएगा, जितना सारा वायर है बहुत अच्छा से टाइट कीजिएगा, तब आपको कभी भी कुछ दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों ए टू का कनेक्शन हो गया है और ये जो हमारा three pole thermal overload relay है इसको बहुत अच्छा से बैठाइएगा। क्या होता है कभी-कभी अगर आपका लूज रह जाएगा तो थर्मल ओवरलोड रिले का एक पोल या दो पोल या आपका कभी-कभी तीन पोल भी डैमेज हो जाता है। ज़्यादातर आपका थर्मल ओवरलोड रिले में एक पोल डैमेज होने का फॉल्ट आता ही आता है, ज़्यादातर आपका फॉल्ट आता है लूज के चलते। दोस्तों ये न्यूट्रल का इनपुट है, जिस तरह मैं आप लोगों को बताया है ए टू में लगा देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, न्यूट्रल का वायरिंग आपका टोटली कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को फेज का वायरिंग करके दिखा रहा हूँ। फेज का वायरिंग किस तरह करेंगे, जो एमसीबी है, एमसीबी से एक वायर लेंगे और लेने के बाद ये जो थर्मल ओवरलोड रिले है 96 में कनेक्ट करेंगे, ठीक है। दोस्तों एमसीबी में ये जो रेड कलर का है इसी का आउटपुट से एक वायर ले लिए है। लेने के बाद आपका जो थर्मल ओवरलोड रिले है इसका 96 पॉइंट में आपका कनेक्ट कर दिए हैं। क्योंकि दोस्तों जब भी कोई स्टार्टर बनाइएगा तो पहले ही आपको थर्मल ओवरलोड रिले में कनेक्शन देना है, क्योंकि जब भी आपका कोई भी मोटर में फॉल्ट आएगा तो ये हमारा थर्मल ओवरलोड रिले ट्रिप होना चाहिए। जब आपका ट्रिप हो जाएगा तो टोटली कंट्रोल सर्किट आपका बंद भी होना चाहिए। और 95 और 96 थर्मल ओवरलोड रिले का एनसी पॉइंट होता है और 97 और 98 आपका एनओ पॉइंट होता है। एनओ पॉइंट से आपका ट्रिपिंग लाइट का एक कनेक्शन दिया हुआ रहता है, एक ऑफ लाइट का और एक ऑन लाइट का। स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा। अभी दोस्तों क्या करेंगे, फेज सप्लाई हमारा 96 में आ गया है, 95 से एक वायर लेंगे और हमारा जो ये ऑफ वाला पुश बटन है, ऑफ वाला पुश बटन में कनेक्ट कर देंगे। 95 से एक वायर आउट किए हैं और ये जो ऑफ वाला पुश बटन है इसके साथ आपका कनेक्ट कर दिए हैं एक नंबर में। अभी दो नंबर से एक वायर कनेक्ट करेंगे और आपका एनओ में देंगे, फिर एनओ से और एक वायर कनेक्ट करके दूसरा एनओ में दे देंगे। दोस्तों ऑफ वाला जो पुश बटन है इसका आउटपुट से एक वायर आउट किए हैं। आउट करने के बाद जो हमारा एनओ पुश बटन है, एनओ पुश बटन का जो तीन नंबर है यहाँ पे कनेक्ट किए हैं। कनेक्ट करने के बाद यहाँ से एक वायर लेके फिर दूसरा वाला जो एनओ पुश बटन है इसमें कनेक्ट कर दिए हैं। क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों को बताया हूँ कि इलेक्ट्रिकल सर्किट का एक रूट होता है और जिस रूट के अनुसार में आप वायरिंग कीजिएगा तो सेम टू सेम आपको करते ही रहना है, मतलब सर्किट को कंप्लीट करना है। अभी क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारा एनओ का एक एक पॉइंट आपका बच गया है यहाँ से एक वायर लेंगे और अभी से आपका reverse और फॉरवर्ड करना है। इसीलिए क्या करेंगे, जो हमारा कॉन्टैक्टर का ये एलिमेंट है आपका, इसमें एक आपका एनसी एलिमेंट बैठा देंगे, ठीक है, क्योंकि हमको अभी इंटरलॉक देना है, और इस पे भी आपका एनसी एलिमेंट बैठा देंगे, ठीक है। तो दोस्तों कॉन्टैक्टर में हम एक एनओ एलिमेंट कनेक्ट कर दिए हैं और आपका एनसी एलिमेंट कनेक्ट कर दिए हैं। एनसी हमारा एक नंबर और दो नंबर है, एनओ हमारा तीन नंबर और चार नंबर है। तो इस पे भी दोस्तों एनओ पे तीन नंबर और चार नंबर दिया हुआ है और एनसी में आपका एक नंबर दो नंबर। लेकिन मैं आप लोगों को बताया हूँ कोई भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में ये जो ऑफ वाला है इसको जब भी दबाएंगे, चाहे कोई भी इलेक्ट्रिकल का सिस्टम रहे, टोटली आपका बंद होना चाहिए। अभी दोस्तों ये एनओ से एक वायर लेंगे, ठीक है, लेने के बाद पहले हम लोग किस में देंगे, एनसी में देंगे, फिर एनसी से आउट करके कॉन्ट्रैक्टर का कॉइल में देंगे। सेम टू सेम दोनों को करेंगे।
दोस्तों एनओ का जो आउटपुट है, जिसमें आपका देखिए नंबर भी दिया हुआ है, चार नंबर जो लिखा हुआ है, चार नंबर पे एक वायर कनेक्ट करके हम किस में दिए हैं, आपका जो एनसी पॉइंट है इसका दो नंबर में दिए हैं और दूसरा वाला एनओ से आउट करके इस पे भी आपका दो नंबर में कनेक्शन कर दिए हैं। इसी टाइप से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको कनेक्शन करना है, काहे कि स्टेप बाय स्टेप नहीं कीजिएगा तो हमेशा गलती हो जाएगा। तो अभी क्या करेंगे, जो हमारा एक नंबर पॉइंट है, एक नंबर पॉइंट से ये जो reverse वाला कॉन्टैक्टर है इसका कॉयल में दे देंगे और जो reverse वाला एनसी का है ये फॉरवर्ड वाला का ए वन में दे देंगे, तब हमारा एक इंटरलॉक हो जाएगा। जैसे ये हमारा फॉरवर्ड वाला कॉन्टैक्टर है और ये हमारा reverse वाला है, तो जब आपका reverse वाला ऑन रहेगा तो किसी भी हाल में आपका फॉरवर्ड वाला चालू नहीं होगा, जब आपका फॉरवर्ड वाला ऑन रहेगा किसी भी हाल में reverse वाला आपका चालू नहीं होगा। इसी के लिए आपका इंटरलॉक देना पड़ता है। अभी दोस्तों जो reverse वाला कॉन्टैक्टर है इसका जो एनसी से आउट करेंगे एक वायर, तो हम फॉरवर्ड का ए वन कॉयल में दे देंगे और जो फॉरवर्ड से एक वायर एनसी से आउट करेंगे और reverse वाला का कॉयल में दे देंगे। बहुत ही सिंपल है दोस्तों। फॉरवर्ड का जो एनसी पॉइंट है इससे एक वायर लेके reverse वाला ए वन का कॉयल में लगा दिए हैं, जो हमारा reverse वाला कॉन्टैक्टर है। अभी दोस्तों इसको हम चालू करेंगे तो हमारा किस में चालू होगा, इंचिंग में चालू होगा। खास करके ये जो रिवर्स फॉरवर्ड का कनेक्शन है, चाहे फर्नेस का हाइड्रोलिक मोटर रहे या आपका सीसीएम का डीआरटी मोटर रहे, इंचिंग में ही कनेक्शन रहता है और बहुत सा स्टार्टर आपको इंचिंग वाला कनेक्शन मिल जाएगा। अभी दोस्तों इंचिंग वाला मैं आप लोगों को चेक करके दिखाऊंगा। दोस्तों 230 वोल्ट दे दिए हैं, यहाँ पे 230 वोल्ट आ रहा है नहीं आ रहा है, कौन सा फेज है कौन सा न्यूट्रल है, इसके लिए एक बार टेस्टर से चेक करेंगे। देखिए ये हमारा फेज सप्लाई है, टेस्टर जल रहा है और न्यूट्रल वाला में नहीं जल रहा है, और एमसीबी को ऑन कर देंगे। ठीक है, ये देखिए आपका टेस्टर जल रहा है, मतलब ये हमारा फेज सप्लाई है और ये हमारा न्यूट्रल है, न्यूट्रल में आपका टेस्टर नहीं जलता है। अभी दोस्तों ये जो थर्मल ओवरलोड रिले है, ये जब तक आपका ट्रिप रहेगा किसी भी हाल में आपका काम नहीं करेगा, कुछ भी काम नहीं करेगा। चाहे आप एक साथ दोनों को दबा लीजिए या ऑफ वाला या ऑन वाला, कुछ भी कर लीजिए, किसी भी हाल में आपका नहीं चलेगा, क्योंकि अभी मोटर में फॉल्ट जब आता है तब आपका थर्मल ओवरलोड रिले ट्रिप हो जाता है। अभी इसको हम रीसेट करेंगे। ठीक है, रीसेट करने के बाद मैं आपको चालू करके दिखा रहा हूँ इंचिंग में। इसको दबाएंगे, ठीक है, तो इससे हमारा फॉरवर्ड वाला चालू होगा। देखिए फॉरवर्ड वाला ऑन हो गया है। जब तक दबा के रखेंगे तभी तक हमारा कॉन्टैक्टर ऑन रहेगा। ठीक है, जैसे ही छोड़ देंगे तुरंत बंद हो जाएगा। और जब हमारा ये कॉन्टैक्टर ऑन रहेगा किसी भी हाल में ये वाला पुश बटन दबाएंगे तो हमारा चालू नहीं होगा। कौन वाला, reverse वाला अगर दबाएंगे तो देखिए reverse वाला दबा रहा हूँ, किसी भी हाल में आपका चालू नहीं होगा जब तक ये फॉरवर्ड वाला नहीं छोड़ेंगे।
अभी फॉरवर्ड वाला छोड़ दिए हैं, ठीक है, reverse वाला दबाएंगे तो reverse वाला हमारा जब तक दबा कर रखेंगे तभी तक चलेगा और जैसे ही छोड़ देंगे तुरंत हमारा बंद हो जाएगा, चाहे जब तक दबा के रखेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, सीसीएम हो या दूसरा कोई भी प्लांट हो, चाहे हमारा फर्निस में देखिएगा एक हाइड्रोलिक रहता है, उसका भी जो सोलेनॉइड वाल्व है इसका भी उसी इसी टाइप से कनेक्शन दिया हुआ रहता है। जब तक आप दबा कर रखिएगा तभी तक चलेगा, छोड़ दीजिएगा तो बंद हो जाएगा। और चाहे फॉरवर्ड साइड हो या आपका reverse साइड हो, इसी के लिए दोस्तों हम लोग इसको इंचिंग कनेक्शन बोलते हैं।
दोस्तों जब आप कोई भी कंपनी में ड्यूटी कीजिएगा तो मैं जिस तरह इस वीडियो में आप लोगों को दिखा रहा हूं इसी तरह आपको सेम टू सेम मिल जाएगा। reverse और फॉरवर्ड इंचिंग कनेक्शन में बहुत सारा इंटरलॉक भी दिया हुआ रहता है, जैसे एक reverse एक फॉरवर्ड ऑन इंडिकेशन का दो गो लाइट रहता है, एगो ट्रिपिंग के लिए रहता है, एगो आपका एस एफ यू लगा हुआ रहता है जिससे R Y B supply phase connection दिया हुआ रहता है, और already M C B thermal overload relay और दो गो पावर कॉन्ट्रैक्टर का कनेक्शन के बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ, और ये सब के बारे में भी स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को पूरा क्लीन समझाऊंगा।
दोस्तों वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोग हमेशा कहते हैं कि सर आपका वीडियो अगर दो मिनट देख लेते हैं तो कुछ ना कुछ नया एक्सपीरियंस बन जाता है। नमस्कार।